हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Omveer Singh आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप रेलवे group d ki taiyari करते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि मैंने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें मैं आपका सारा सिलेबस कवर करवाने वाला हूं। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बहुत कम लोग देख रहे हैं, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि कम से कम इस वीडियो का टारगेट है वन थाउजेंड, यानी कि एक हज़ार लोग कम से कम इस वीडियो को देखने चाहिए, जिससे क्या होगा कि मुझे भी मोटिवेट मिलेगा और मैं और अच्छे से इस वीडियो को बनाऊंगा। तो देखिए, आज पंद्रहवां दिन है, यानी कि डे फिफ्टीन है, और डे फिफ्टीन आज आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ये सारा डिस्कस इस वीडियो में हम करेंगे। तो देखिए, सब्जेक्ट लेते हैं मैथ। मैथ में देखिए रेशियो एंड प्रोपोर्शन जो आपने कल पढ़ा था, अनुपात और समानुपात, आज भी ये ख़त्म करना है आपको, क्योंकि एक टॉपिक आपने अनुपात या समानुपात का एक कल कर लिया होगा और एक आज करना है, यानी कि आज ये पूरा चैप्टर आपको फिनिश करना है। इसको ख़त्म करने के बाद में और क्या करना है आज आपको रिवीजन में, देखिए रिवीजन करना है आपको स्क्वायर का, दो से पच्चीस तक के स्क्वायर आज आपको रिवाइज करने हैं। उसके बाद में आज आपको दो से पंद्रह तक क्यूब यानी कि घन याद करने हैं। जैसे दो का अगर घन पूछा जाए तो कितना होता है आठ, तीन का कितना होता है सत्ताईस, चार का कितना होता है चौंसठ, पाँच का कितना होता है एक सौ पच्चीस। इस तरह से आपको घन याद होने चाहिए अच्छे से, क्योंकि इनका भी कैलकुलेशन में बहुत ही अहम रोल होता है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारी कैलकुलेशन के लिए, तो आपको ये अच्छे से याद होने चाहिए। अब आगे चलते हैं रीजनिंग। देखिए रीजनिंग में आपको डायरेक्शंस पढ़नी है, दिशाएं। जैसे कि देखिए चार दिशाएं होती हैं, कोई व्यक्ति उत्तर की तरफ जा रहा है, दो किलोमीटर चला या दक्षिण की तरफ चला, इस तरह के इसमें क्वेश्चन होते हैं और ये सारे क्वेश्चन आपको करने हैं आज डायरेक्शन के, और आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से क्वेश्चन करने हैं और इसके नोट्स बनाने की आपको ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, इसके नोट्स नहीं बनाएं क्योंकि ये आपका रिवीजन से ही आप इसको अच्छे से सीख जाओगे। इसके बाद आते हैं जीएस में। देखिए जीएस में, जीएस में जो बुक चल रही है उसका आज आपको तेरहवां चैप्टर कंप्लीट करना है। इस चैप्टर का नाम है why do we fall ill, हम बीमार क्यों होते हैं। तो ये चैप्टर है, इससे भी क्वेश्चन आते हैं, तो आज आपको ये चैप्टर अच्छे से कंप्लीट करना है। और इसके बाद दो चैप्टर और बचे हैं आपके नाइन्थ की बुक में, और इसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगी, तो आज आपको ये चैप्टर अच्छे से कवर करना है।
देखिए जीके में आज आपको क्या पढ़ना है। देखिए जीके में आज आपको पढ़ना है मोदी मंत्रिमंडल कौन क्या है वर्तमान में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके कम से कम दो क्वेश्चन रेलवे ग्रुप डी में आएंगे और एक से दो क्वेश्चन इसके हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और ये मैं आपको दो दिन कराऊंगा, यानी कि एक दिन में आपको पूरा मंत्रिमंडल याद नहीं होगा, क्योंकि मंत्रिमंडल एक बड़ा टॉपिक है। तो इसके लिए आपके लिए मैं दो दिन दूंगा और तो ये टॉपिक आपको दो दिन में कवर करना होगा। तो दो दिन में आप इस टॉपिक को अच्छे से कवर कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद।